नमस्कार आदनिया प्रतिन कुत्री श्री नरेंदरबाई मोधी जी को मेरा शत्सत नमन मेल हेतल जानी गुजरात के सुरिंद्रा नगर जीले से बोल रहे हूँ मैं आपसे एक सवाल करना चाहती हूँ कि भारतिय जन्ता पार्टी के खिलाफ कई दल एक जुट होकर लडने की कोशिश कर रहे है और अलग-अलग सोच वाली और एक दुसरे के खिलाफ लडने वाली पार्टी या भी आज एक जुट होकर ना दिखावा कर रही है ना टक कर रही है तो आप इसे कैसे देखते हैं मुझे लगता है आपको भारी गुसा है लोगों पर देखिए ऐसे लोगों पर गुसा मत किजिए दया किजिए उन लोगों पर अजया आपको याद होगा जरा मैं पुरानी बात याद कराता हूं हमने 2014 का चुनाव देखा है और 2019 का भी चुनाव देखा है देखा है ना याद है ना 2014 के आलात क्या थे याद है ना 2019 के आल क्या थे हो याद है ना भाजपा के जो गोर विरोती दल है 2014 हो या 19 वो कितने ही गोर विरोधी थे लेकिन उन दोनों चुनावों में हमने देखा कि इतनी छटपटाट नहीं दिखी जितनी आज दिख रही है जिन लोगों को कुछ लोग पहले अपना दुश्मन बताते थे पानी पी पी कर कोशा करते थे गालियां देते थे अब उन लोगों को आगे जाकर वो सास्टांग प्रणाम कर रहे हैं नतमस्तक हो रहे हैं ये उनकी मजबूरी है ये विपक्षी दलों की इन हरकतों से उनकी गबराहट से साफ है कि देश की जनता ने दो हजार चोबिस के चुनाओं में भाजपा को वापिस लाने का मान बना लिया है दो हजार चोबिस में फिर एक बार वाजपा की प्रचंड विजय तैंड रहे हैं इसी वज़े से ये सारे विपक्षिदाई बौखलाए हुए है इसलिए इन्हों ने तै किया है कि चुनाओं से कुछ महिने पहले किसी भी तरीके से जनता को गुम्रा करके कुछ लोगों को बर्गला कर जूठे आरोप लगा कर सत्ता हासिल की जाए आप जरा प्यारते बैटिये बैटिये बैटिया आपका उत्सा जब बूत में आप जाएंगे वहां उत्सा दिकाना आज कल जरा एक जरा ध्यान से सुनिये आपको मजाएगा एक बात मैं आपको बताता हूँ आप बैटिये आगे आने कोशिश मत कीजिए बैटिये आज कल एक नया शब्द बहुत पॉप्लर किया जा रहा है वो शब्द आपके कान पर भी आया होगा वो जो नया शब्द पॉप्लर किया जा रहा है वो शब्द है गारंटी बार बार शब्द आता है गारंटी बाजपा के कायर करताओं की ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि लोगों को बताएं कि असल में ये विपक्षी दल किस चीज की गारंटी है जानना चेल रहे ये विपक्षी सब जो है वो किस चीज की गारंटी है ये सारे लोग ये दल गारंटी है ब्रस्टाचार की ये गारंटी है लाखों करोर रुपियों के गोटालों की कुछ दिन पहले इनकी एक फोटो अप कारकम हुआ था मिलकर के फोटो निकालने का एक कारकम हुआ था इस बैटक में शामिल दलो के इतियास को देखेंगे तो पता चलेगा कि वो सब मिलकर के जितने भी लोग फोटों में दिखते हैं ना एक-एक को जड़ा देख लीजिए उन सब का मिलकर के टोटल लगाएंगे तो ये सारे मिलकर के कम से कम बीस लाग करोड के गोटाले की गारंटी है और कांगरेश का गोटाला ही अकेले लाखों करोडों का है एक लाख छैयासी हजार करोड का कोईला गोटाला एक लाख छहट हजार करोड का पूजी गोटाला सत्तर हजार करोड रुपिय का कॉमन बेल गोटाला शामिल है दस हजार करोड रुपिय का मनरेगा गोटाला हेलिकॉप्टर से लेकर सब मरिन ताथ कॉंगरेश के गोटाले से कोई ऐसा खेत्र नहीं है जो कॉंगरेश के गोटाले की हाथ का शिकार न हुआ हो अब दूसरा देखिये आरजेडी हजारो करोड के गोटाले का आरोप है चारा गोटाला अलकत्रा गोटाला पशुपालन शेड गोटाला बाड राहत गोटाला आरजेडी के गोटालों की इतनी लंबी सुची है अदालते भी ठक गई एक के बाद एक सजा गोशित करती चली जा रही है उदर तमिल लाडु मैं देखिये डियम के पर अवैद तरीके से सवा लाग करोड की संपत्ती बनाने का आरोप टी-मजी पर भी तेइस हजार करोड रुपिये से जादा के गोटाले कारों रोजवेली गोटाला शारदा गोटाला सिख्शक भरती गोटाला गो तसकरी गोटाला और कोईला तसकरी गोटाला बंगाल के लोग ये गोटाला कभी भूल नहीं सकते अगर मैं NCP की बात करूँ तो NCP पर भी करीब करीब सत्तर हजार करोड रुपिये के गोटालो कारोप है महारास्त्र स्टेट कोपरेटिव बैंक गोटाला महारास्त्र सिंचाई गोटाला अवैद खनन गोटाला इनकी लिस्ट भी बहुत लंबी है इन पार्टियों के गोटालो का मीटर कभी डाउन ही नहीं होता मैं तो कहूंगा कि बीजेपी के किसी कायर करता को कोशिश करनी चाहिए कि इन पार्टियों का गोटाला मीटर बनाने की एक बढ़िया आप पे सो जो इनोवेटिव हो ना बढ़िया इनके गोटालों का मीटर बढ़ा दीजिए इन पार्टियों के पास गोटालों का ही अनुबव है इसलिए अगर कोई गारंटी है इनकी तो एक ही गारंटी है और वो गोटालों की गारंटी अब देश को तै करना है क्या ये गोटालों की गारंटी को देश शुकार करेगा देश शुकार करेगा लेकिन दोस्तों मैं आपके बीच मैं से पल करके बड़ा हुआ हूँ आपसे साथ काम करते करते आपने मुझे यहाँ पहुचाया है तो आज मैं भी एक गारंटी देना चाहता हूँ देदो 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 अगर उनकी गोटाले की गारंटी है तो मोदी की भी गारंटी है और मेरी गारंटी है हर गोटाले बाद पर कारवाई की गारंटी हर चोड लुटेरे पर कारवाई की गारंटी जिसने गरीब को लूता है जिसने देश को लूता है उसका हिसाब तो हो करके रहेगा आज जब कानून का डंडा चल रहा है जब जेल की सलाके सामने दिख रही है तब जाकर के ये जुगलबंदी हो रही है इनका कॉमन मिनिमम प्रोग्रेम ब्रस्टा चार के विरूत एक्षन से बचने का ही है बाजबा के बूतस्तर के कार करता इस बाज को गाउं गाउं तक पहुचाएंगे तो लोगों को इनकी वास्त्विक्ता का पता चल ही जाएगा लोग स्वयम जागरुक है वो देख रहे हैं इस विपक्षी एक्टा की कोशिच के पीछे सभी दलों की क्या मन्सा है उन दलों की असली पैचान बीस लाग करोड रुपिये के गोटाले की गारंटी है यही उनका इतिहास है आप देखिए कि गाउं में कोई अपरादी जब अपनी जेल में सजा काट कर गाउं में आता है तो उसे लेकर क्या रवया होड़ता है वो लोग वो लोग उसके पास जाते हैं और उसे जानने की उत्कंटा रहती है कि जेल कैसी होती है जिनको खुद जेलने का डर होता है अब पटना से बढ़िया जगा क्या हो सकती है और आज हम देख रहे हैं कि कई लोग जो जमानत पर चल रहे हैं जो गोटा लोग के आरेपी है जिनके उपर प्रस्थाचार के अरोप है ऐसे लोग उन लोगों से जाकर मिल रहे हैं जो सजा काट रहे हैं या जेल में से अनुभव ले करके आए हैं ये इस तरह एक दूसरे को बचाने में उसकी कोशिश कर रहे हैं ये देश के लोगों को समझ रहा है और देश के लोग हमसे भी जादा इन बातों को बली बाती समझते हैं साथियों कोई गरीब ये नहीं चाहता कि उसके बच्चों के नसीब में भी गरीबी रहे हमें लोगों को ये बताना होगा कि उन्होंने अपने बच्चों का भविष्य सुधारने के लिए जिनको वोड दिया उसका क्या परणाब हुआ परिवार के नाम पर बोट मांगने वालों ने अपने परिवार का भला किया अब आपको सोच समझ करता है करना है कि आप किसका भला होता देखना चाहते हैं आपको गांधी परिवार के बेटे-बेटी का विकास करना हो तो फिर कॉंग्रेस को वोड दीजिए आपको मुलायम सी जी बेटे का भला करना है तो फिर समाजवादी पांटी को वोड दीजिए अगर आप लालू परिवार के बेटे-बेटियों के हो उनका भला करना चाहते हो तो आरजेडी को वोड दीजिए आपको सरत प्रवार जी की बेटी का भला करना हो तो आप आपको के चंदर से कर राव की बेटी का भला करना हो तो आप भी आरेस को वोड दीजिए लेकिन लेकिन मेरी बात ध्यान से सुनिएगा मेरे देश वासियों मेरी बात ध्यान से सुनिएगा अगर आपको अपने बेटे का अपनी बेटी का अपने पोते का अपनी पोती का अपने नाते का अपनी नाती का अगर आपको अपने परिवार के बच्चों का बड़ा करना है तो आप वोट बाजपा को दीजिए